Hey everyone, welcome to Raj economics and commerce classes. मैं हूं नीरज कुमार और आज मैं आप लोगों के बीच आया हूं एक बहुत ही बेहतरीन को वीडियो को लेकर के, क्योंकि आज इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं आप लोगों के बीच Private Goods और Public Goods का मीनिंग और उसका कैरेक्टरिस्टिक, ठीक है ना। देखिए, अगर हम बात करते हैं Public Goods की, ठीक है, तो Public Goods में ना याद रखिएगा कि दो फीचर्स पाया जाता है। डायरेक्ट सवाल आते हैं आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, ठीक है। What are the features of public goods, क्या कहना है? Public Goods ऐसे गुड्स को कहेंगे जिसमें non excludability and non rivalry का फीचर्स पाया जाता हो। अब सवाल है भाई, नॉन एक्सक्लूडेबिलिटी और नॉन राइवलरी क्या होता है? अगर मैं इसकी बात करूं तो इसका सिंपल सा मीनिंग है। क्या मीनिंग है? कि जो गुड्स नॉन एक्सक्लूडेबल होता है, मतलब उसके कंजम्पशन से आप किसी को रोक नहीं सकते हो। और नॉन राइवलरी का मतलब क्या होता है कि आपके कंजम्पशन से किसी के लिए उसकी अवेलेबिलिटी घटती ना हो, ठीक है ना। मतलब देखिए, स्ट्रीट लाइट है, क्या आप उसके कंजम्पशन से किसी को रोक सकते हो? नहीं रोक सकते हो, वो सबके लिए है। दूसरी बात, अगर कोई भी एक व्यक्ति जाके उस स्ट्रीट लाइट का जो बेनिफिट है उसे ले रहा है, तो क्या दूसरे व्यक्ति को उसका बेनिफिट नहीं मिलेगा क्या? ऐसा होता है क्या? नहीं होता है ना, ठीक है। तो ये हुआ non excludable and non rivalry, और ये दोनों फीचर जहां मिलेगा वो होगा हमारा Public Goods, राइट। तो सवाल है Private Goods क्या होता है? तो जिसमें नॉन एक्सक्लूडेबिलिटी नहीं बल्कि क्या हो, एक्सक्लूडेबिलिटी एंड राइवलरी दोनों सिचुएशन पाया जाता हो। जैसे मेरा मोबाइल है, मैंने मोबाइल लिया, मैं आपको इसके कंजम्पशन से रोक सकता हूं, ठीक है ना, तो नॉन तो एक्सक्लूडेबल तो हो गया ना। अगर आप कोई दुकान जाते हो और एक दुकान में आपके आपने कहा मोबाइल लेना है, तो अगर मैंने वो मोबाइल ले लिया तो आपके लिए अवेलेबिलिटी, अवेलेबिलिटी घटेगी ना। तो Private Goods में एक के कंजम्पशन से दूसरों के लिए ऑप्शंस घटते हैं, मतलब अवेलेबिलिटी घटती है। मतलब Private Goods कैसा होता है? Private Goods में राइवल, राइवलरी और एक्सक्लूडेबिलिटी दोनों पाए जाते हैं, जबकि Public Goods में दोनों ही सिचुएशन नहीं होते हैं, ठीक है। मतलब दोनों नॉन एक्सक्लूडेबल और नॉन राइवलरी होता है Public Goods के सिचुएशन में। अब एक सवाल आता है कि Public Goods के होने से क्या कोई समस्या है? बिल्कुल समस्या है। क्या समस्या है भाई? देखिए, Public Goods में ना फ्री राइडिंग का प्रॉब्लम पाया जाता है। क्या होता है? फ्री राइडिंग का प्रॉब्लम पाया जाता है। कैसे फ्री राइडिंग का प्रॉब्लम है? जो व्यक्ति पे कर रहा है।
उसको भी Public Goods का बेनिफिट मिल रहा है, जो पे नहीं कर रहा है उसको भी बेनिफिट मिल रहा है। मतलब समझ रहे हैं? देखिए मैंने कहा कि स्ट्रीट लाइट गवर्नमेंट लगा रही है ना, कैसे लगाती है? टैक्स वगैरह से जो पैसा रिसीव हुआ उसी पैसे से वो क्या करती है सरकार, उसी पैसे से गवर्नमेंट कहीं ना कहीं जाकर के आपका एक प्रकार का स्ट्रीट लाइट वगैरह जो Public Goods है वो प्रोवाइड करती है। अब हुआ कुछ ऐसा ना कि जो व्यक्ति पे टैक्स नहीं दे रहा है, जो व्यक्ति पे नहीं कर रहा है, वो भी उसका मजे ले रहा है, और जो पे कर रहा है वो भी उसको एंजॉय कर रहा है। जो पे नहीं कर रहा है वो तो फ्री में उसका यूज कर रहा है ना। तो इसमें कहीं ना कहीं फ्री राइडिंग का प्रॉब्लम है या नहीं है? बिल्कुल है। तो कहा गया है चूंकि Public Goods में फ्री राइडिंग का प्रॉब्लम होता है, ठीक है, इसीलिए कहता है कि ये कहीं ना कहीं एक्सटर्नलिटी क्रिएट करता है। वो क्या करता है? मार्केट फेल करता है। याद रखिएगा, public goods is a source of market failure. Market failure अब क्या होता है वो हम अलग टॉपिक बताएंगे, बट फिलहाल समझिएगा मार्केट मैकेनिज्म फेल हो जाना, पैरेटियन ऑप्टिमेसी फेल हो जाना, ठीक है। तो अगर Public Goods का सिचुएशन रहेगा ना, तो due to presence of free riding problem there is market failure in the economy, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं। तो ये Public Goods और Private Goods का बस एक सिंपल सा ब्रीफ नॉलेज था आप लोगों के लिए। बाकी अगर डिटेल में एजुकेशन चाहिए, डिटेल में आपको इकोनॉमिक्स पढ़ना, और आप इकोनॉमिक्स के सीरियस स्टूडेंट हैं, चैनल से जुड़े रहें। अगर offline classes करना चाहते हैं तो कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, आप उस कॉन्टैक्ट नंबर पे बात कीजिए। Ranchi में हमारा एक कोचिंग है Raj Economics and Commerce classes के नाम से। क्लियर है? तो आज का यहीं तक, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।